उतर प्रदेश के उन्नाव जन्पत से हेल्स्वाक्ट की सबसे बड़ी खबर जहां छेर चार का विरोध करने पर दबंगो ने मा बेटी वा बड़ी मा को बेरहमी से पीटा जन्पत उन्नाव के और आस्थाना छेत्र के अंतगरत एक गाउ निवासी युवती को घर पर यूवती को बुरी नियत से दबोच लिया यूवती के बिरोध तथा सोर मचाने पर बचाने दोरी यूवती की मा तथा बड़ी मा को दबंगो ने बेरहमी से पीट दिया घटना की जानकारी पुलीस को दी, पुलीस ने मुकदमा पंजिकलत कर घायलों को इस्थानी अस्पाताल में उपचार के लिए भिज़ दिया है हम अपने घर पर आंगर में बैठे रहे हैं, तो तो रामो और उमा संकराए हमारे साथ जबर जत्ती करने लगी तो आपने इसको शुचिना पुलीस को दी? जी हाँ पुलीस में क्या कारगाई कि अभी तक? रिपोर्ट लिए और मेडिकल के लिए भेजा है जा उनके अभी गिरफतारी हुँ तो अभी नहीं हुँ और आज थाना छेत्र के अंतरगत एक गाउ निवासी योवती ने और आज थाना प्रभारी निरचक हरी प्रशाद अहिवार को स्रिकायती पत्र देकर बताया की ब्रस्पतिवार को तो पहर लगभग 12 बजे थाना छेत्र के गाउ फकीरे लेड़ा निवासी रामू पुत्र रामजीवन वा उमासंकर पुत्र गेंदे लाल ने योवती को घर में अकेला देख कर घर में घुसकर योवती को बुरी नियत से दबोश लिया और चिरछाणी करने लगे योवती ने जब चिरछाण का ग्रोध किया और सोर मचाया तब योवती की माँ और बड़ी माँ बचाने के लिए दोड़ी तब रामूगा उमासंकर ने उनको भी घुनी तरह मार पीट कर घायल कर दिया और मौके से फरार हो गए गटना की जानकारी और आस्ताना चेत्र नेरचक हाई प्रसाद अहिवार को लिखित तहरीर दी है ठाना प्रभारी नेरचक ने बताया है कि तहरीर मिली है मुकदमा दर्जकर घायलों को सामुदा एक स्वास्त केंडर और आस भेज दिया गया है तधा आरोपियों की तलास क कि जा रही है हमारिन हमका पकरिक हमार सब नोच घजोरुमा संकर रामू हमरे दाफो गाले पर मारिन पीठी पर मारिन मतलब घूसा है चलाइनी लचाय लचाय पकरिके बार घूसान मारिन क्या इस माम ने तहरीक दी गई ठाने में हाँ अभे इस तक उन लोगों की रफ्तारी खुई है कि अभे नहीं हुए क्या हुए क्या हुए